कि येलो तो नमस्कार दोस्तों आप सबी लोगोंगा स्वाज़त है आपके अपने यूटूब चैनल में तो आज का हमारा टॉपिक है होस्पावर का आज हम बात करेंगे होस्पावर के बारे में इसकी हिस्ट्री इसकी डेफिनेशन और इसकी मिजरमेंट के बारे में कि दोस्तों सबसे पेले हमेगा हम बभरे क्या होता है और की जरी मापने की जो मन पर मिए तो आप आप तो अहःगे जान लेते हैं दोस्तों कि अखिर एक मेकानिकल अउस्पावर कि इसकी नहीं कर सकते हैं कि 33,000 फूट पार मीन या फिर हम इसको 550 फुट पॉंट पर सेकंड और इसको हम आगे भी कायों में कनवर्ड कर सकते हैं जैसे कि वाट में कनवर्ड करने पे इसकी परिभासा है वह 745.69 होती है तो दोस्तों अगर हम बात करें हम इस पावर के इस्ट्री के बारे में तो जो इसकी सुरुबात है वह पावर होती थी आउटपूट होती थी उसका कमपैरिजेंगे अपने गोड़ों से किया करते थे तो इस तरह वो अपने इस्ट्रीम इंजन की तुलना है पावर है उसकी गोड़ों करते थे और इसको होर्स पावर कहते थे तो अब सोचने वाली बात ये दोस्तों की आखिर वो अपने steam engine की तुलना गोडों से कैसे करते थे तो आईए जानते हैं इसके बारे में तो अगर बात करें होर्स पावर की तो यह दो सब्दों से बनाया है पहला होर्स और दूसरा पावर तो होर्स की पावर को मापने के लिए हमने एक मेकनिजम लगाया है जिसमें पुली रसी के खुरू हमने 200 किलोग्राम का वजन दूसरी तरफ एड कर दिया है घोडे की ताकत को मापने के लिए जब यह गोडा आगे की तरफ दोडेगा और पुली रूटेट होगी जिससे यह रसी खीजी जाएगी और 200 किलोग्राम का वजन है वह उपर की तरफ लिफ्ट करेगा तो आईए हम इसको आगे और अच्छ तरीके से समझते हैं अब घोडा आगे की तरफ मूव करेगा तो 20 kg का वजन उपर की तरफ लिफ्ट वए इस साप इस फिगर में देख रहे है थे तो 20 kg का वजन लिफ्ट होगया जिब गोडे उड़ेने आगे की तरफ मूव किया तो इसका जो हाइट होता है वो एक फूट का होता है 12 kg वजन को 1 foot तक 12 kg वजन को 1 foot तक lift किया घूड़े ने 1 second के अंदर time अपना 1 second है मतलब हम ऐसा भी कह सकते हैं कि अगर 1 second में 1 foot की height तक 12 kg वजन को lift किया जाया तो उसे हम 1 horsepower कहते हैं जैसा कि इस आप diagram में देख सकते हैं तो आसा करता हूं दोस्तो आप आप सबी लोगों का बहुत बहुत धन्नवाद